के कबर के आगोश में जब ठक कर सोजाती है मा तब कहीं जाकर थोड़ा सुकूँ पाती है मा फिक्र में बच्चों की कुछ इस तरहां घुल जाती है मा के नौजवां होते हुए भी बूढ़ी नजर आती है मा रूहु से बने इस रिष्टे की गहराईयां तो देखिए के चोट लगती है हमारे और चलाती है मा चाल लोगों में जब तीन टुकडे बचे हो रोटी के भूकी होते हुए भी खाने से उड़ जाती है मा बताती है हमारी बुराईया हमको प्यार से और नेक रास्ते पे हमको चलाती है मा भले ही खुशियों में हम मा को भूल जाएं दोस्तों पर जब मुसीबत सर पर आए तो सबसे पहले याद आती है मा घर से जब दूर जाता है कोई नूरे नजर कुरान हाथ में लेकर दर पर आ जाती है मा परदेश में अगर घर जाएं कभी परेशानियों में आसुओं को पोचने खुआबों में आ जाती है मा के कर्ज हो ही नहीं सकता जिसका कभी अदा वही हस्ती तो इस दुनिया में कहलाती है मा और मरते दम तक अगर ना लॉट पै लाल उसका पर्देश से तो अपनी दोनों पुतलियां चौकट पर रख जादी है मा के महबतों का सलीखा भी कुछ इस तरहां से सिखाती है मा कि महब्बतों का सलीखा भी कुछ इस तरहां से सिखाती है मा कि मरते मरते भी दुआ जीने की दे जाती है मा और एक लास लाइन से आपके दिल तक पहुंचना जाओंगा कि कि प्यार होता है क्या और ममता क्या चीज है कि प्यार होता है क्या और ममता क्या चीज है ये तो जनाब उन बच्चों से पूछिएगा जिनकी मर जाती है माँ ये तो वो हो गया जो मेरे माँ पे लिखा था अब लिखने का शौग है तो मुहपत पे तो आ नहीं है तो उससे एक मेरी एक कुछ पंक्तिया हैं उससे शुरुआत करना चाहूँगा के इतने करीब क्यों आ रही हो तुम बात बात पर क्यों महपत चता रही हो तुम मेरे रूटने पर हर दफ़ा क्यों मना रही हो तुम पता है तुम्हें वो शक्स मुझसे ही महबबत सीख कर गया था जिसको प्यार के पाठ पड़ा रही हो तुम इतने करीब क्यों आ रही हो तुम बात बात पर क्यों महबब जता रही हो तुम बिछड़ना था तो यूँ ही बिछड़ जाती यूँ जाते जाते क्यों हग जता रही हो तुम और रुख फेर ही लिया है तो चली भी जाओ के रुक फेर ही लिया है तो चली भी जाओ क्यों जाते जाते मेरा दिल बहला रही हो तुम इतने गरीब क्यों आ रही हो तुम